10 तारीख का रेल रोको आंदोलन करना है। सभी जिलों में बड़े आंदोलन होंगे और बड़े लीडर वहां जाके संबोधित करेंगे।
सरकार से मांग की है 10 दिन के अंदर इस आंदोलन का हल निकाले, वरना खापों ने कोई कड़ा फैसला लेना पड़ेगा।
मेरे पास अभी डिटेल और भी थी कि कुछ यूपी के दो जत्थे दिल्ली की ओर बढ़ रहे हैं। मैं उसको विस्तार जानकारी आगे आपसे साझी करूंगा जो मुझे मांगड़ से मिली थी। और इसी के साथ साथ जो हमने 10 तारीख का रेल रोको आंदोलन करना है, ये उत्तर भारत के लगभग लगभग 30 जिलों में अभी तक जो हमें कंफर्म मिला, अभी तक 30 जिलों में उत्तर भारत में ये आंदोलन की पुष्टि हमने कर ली है। ठीक है, ये की डिटेल आगे आपको लिखकर बता देंगे, लंबा हो जाएगा पीसी में क्या क्या। Punjab में लगभग 22 के 22 जिलों में, ठीक है, अभी एसकेएम नॉन पॉलिटिकल के भी पूरे ठिकाने हमें मिलेंगे, लगभग हमारे आ गए हैं। तो सभी Punjab में पूरे 22 के 22 जिलों में रेल रोको आंदोलन बड़ा होगा। और जो मैं खुद लगभग देवीदासपुरा अमृतसर में वहां खुद जब रेल रोको होगा तो वहां जाऊंगा यहां से। और सभी जिलों में बड़े आंदोलन होंगे और बड़े लीडर वहां जाके संबोधित करेंगे।
अजी पत्रकार साथियों, मैं अशोक बल्हारा अभी अभी आधा घंटा पहले हरियाणा की सभी खापों ने रोहतक के अंदर टिटोली गांव है जहां पर इस आंदोलन को समर्थन में एक धरना लगा हुआ है, वहां अभी अभी सभी खापों ने फैसला किया है और सरकार से मांग की है कि 10 दिन के अंदर इस आंदोलन का हल निकाले, वरना खापों ने कोई कड़ा फैसला लेना पड़ेगा। दूसरी बात, खापों ने ये कहा है कि ये आंदोलन हमारा है क्योंकि मांगे हमारी हैं। इसके समर्थन में आज एक पूरे हरियाणा की खाप इकट्ठी होकर के लंबा विचार विमर्श करने के बाद इस फैसले पर पहुंचे हैं कि जल्दी से जल्दी इसका हल निकले और एक कमेटी बनाई जो सभी से वार्ता भी करती रहेगी। और सबसे विशेष बात जो आज की रही कि हरियाणा के अंदर जब 13 तारीख को Sambhu border और खनौरी बॉर्डर पर सरकार ने जोर जबरदस्ती की, उसके बाद हरियाणा की खापों ने, रोहतक की सभी खापों ने टिटोली गांव के हाईवे के ऊपर, रोहतक जींद के ऊपर, हिसार की खापों ने जींद भिवानी रोड पर, और दादरी की खापों ने जो 152 डी जाता है ये अंबाला से नारनौल तक, इसके ऊपर 3 धरने चला रखे हैं। और आज अभी आधा घंटा पहले ये निर्णय लिया खापों ने कि हर जिले के अंदर इस आंदोलन के समर्थन में खापें हर जिले की अपने अपने धरने अपने अपने जिले में लगाएंगी। दूसरा ये भी कहा है कि 16 तारीख तक 10 दिन का टाइम है, यदि सरकार इसका हल नहीं निकालती तो और कड़ा फैसला खापें लेंगी। तीसरी बात ये भी कही है कि जो बच्चे इस आंदोलन के दौरान सरकार ने जबरदस्ती Haryana police ने गिरफ्तार किए हैं, उनको बिना शर्त रिहाई करी।